नमस्कार बच्चों, चलो हम लोग आज जो है R S Aggarwal maths class twelve का Indefinite Integral chapter 12 का हम लोग Exercise 12 सॉल्व कर रहे हैं। पिछले क्लास में हम लोगों ने क्या किया था, क्वेश्चन 1 2 3 सॉल्व कर लिया था। आज हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन 4 टू 6 सॉल्व करने वाले हैं। तो चलो बच्चों फटाफट नोटबुक और पेन निकाल लो और लिखना स्टार्ट करो, क्योंकि लिखोगे तभी सीखोगे। तो देखो हमारा आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 4 है, 4 का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है। क्या है हमारा फर्स्ट नंबर क्वेश्चन, देखो integral x square minus one by x square का होल क्यूब डी एक्स, ये है हमारा। तो अच्छा, इसको देखने का देखने के साथ ही लग रहा है क्या ना कि हमारे पास x square minus one by x square का होल क्यूब है, तो कुछ लग रहा है फॉर्मूला टाइप में, कुछ याद आया क्या? लग रहा है ना ए माइनस बी का होल क्यूब के तरह कुछ है। तो सबसे पहले तो हम लोग क्या कर लेते हैं, लिख लेते हैं हम लोग यहाँ पर कि I equals to क्या है हमारे पास, I equals to integral x square minus one by x square का होल क्यूब डी एक्स, ऐसा है हमारा, ठीक है, ऐसा है हमारा। तो समझो बात, तो सबसे पहले a माइनस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला क्या है पता है आप लोगों को? A माइनस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला क्या है, बचपन में ही पढ़े थे, पता ही होगा सबको। हम फिर भी एक बार रिकॉल करा देते हैं, लिख देते हैं कि a माइनस बी का जो होल क्यूब होता है वो हमारा वो क्या होता है, a cube minus three a square b plus three a b square और माइनस बी क्यूब होता है। ये हमारा a माइनस बी के होल क्यूब का फॉर्मूला, ठीक है। अच्छा, इसी फॉर्मूला पे इसको एक्सपेंड कर देते हैं हम लोग। तो देखो क्या हो गया, I equals to हमारा आ गया ए क्यूब, ए क्यूब कहने का मतलब एक्स स्क्वायर का cube minus three a square, a square कहने का मतलब एक्स स्क्वायर, ए के जगह क्या है एक्स स्क्वायर है, बी के जगह क्या है वन बाई एक्स स्क्वायर है, तो थ्री ए स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर का स्क्वायर इंटू बी, बी कहने का मतलब वन बाई एक्स स्क्वायर और प्लस थ्री ए के जगह क्या है हमारा एक्स स्क्वायर है और बी स्क्वायर, बी स्क्वायर के जगह क्या है तुम्हारा वन बाई एक्स स्क्वायर है, वन बाई एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर और माइनस बी क्यूब है, तो बी क्यूब कहने का मतलब वन बाई एक्स स्क्वायर का पावर थ्री। ये हो गया हमारा ए माइनस बी का होल क्यूब। अच्छा, इस पूरे को एक ब्रैकेट में डाल देते हैं और यहाँ लिख देते हैं dx, ये क्या हो गया हमारा dx। तो चलो सबसे पहले तो इसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे और उसके बाद फिर हम लोग इसको क्या करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे। तो चलो इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले तो I equals to क्या आ रहा है हमारा, I equals to हमारा आ रहा है एक्स स्क्वायर का पावर थ्री। तो स्क्वायर का पावर थ्री है तो हम लोग क्या पढ़े थे, हम लोगों को पता है क्या होता है, x का पावर m का पावर n, पावर का पावर मल्टीप्लाई हो जाता है, x का पावर क्या हो जाएगा mn, तो पावर का पावर मल्टीप्लाई होता है, है ना, याद ही है सबको। तो यहाँ पर पावर का पावर कर रहे हैं तो टू का x का पावर टू, टू और का पावर थ्री, तो पावर अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो x का पावर कितना आ गया हमारा सिक्स आ गया, माइनस, अच्छा यहाँ देखो क्या आ रहा है थ्री इंटू एक्स स्क्वायर का स्क्वायर है ना, पावर का पावर तो मल्टीप्लाई कर लेते हैं भाई, एक्स का power four into one by x square आ रहा है, ठीक है, प्लस थ्री, यहाँ देखो यहाँ तो एक्स स्क्वायर है और into one by x square का स्क्वायर करेंगे तो पावर का पावर देखो वन का स्क्वायर करेंगे तो वन ही आ गया, और नीचे में लाके एक्स स्क्वायर का स्क्वायर करेंगे तो पावर का पावर मल्टीप्लाई होता है फोर आ जाएगा, अब माइनस वन बाय वन का क्यूब तो वन ही आ गया, और पावर का पावर मल्टीप्लाई करेंगे तो नीचे हो जाएगा एक्स स्क्वायर का पावर थ्री, तो एक्स का पावर सिक्स आ गया, और ये हमारा हो गया डी एक्स, ठीक है। तो चलो देखो अब आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ से जो जो कट सकता है, जिसको जिसको हम लोग कैंसिल कर सकते हैं कर लेते हैं कैंसिल। तो देखो कैंसिल कर रहे हैं यहाँ से हम लोग, तो क्या आ रहा है तुम्हारा यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, ऊपर में एक्स का पावर फोर है, तो दो पावर कट के क्या बचेगा, दो बच जाएगा। यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, नीचे क्या है चार है पावर, तो दो दो एक्स तो कट जाएगा, तो यहाँ पर एक्स का स्क्वायर बच गया और बाकी जैसा है वैसा ही रह गया, ठीक है। तो चलो अब नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं। तो देखो नेक्स्ट स्टेप में क्या हो रहा है हमारा, I equal to integration x का पावर सिक्स माइनस थ्री और x का पावर देखो तो कट के क्या बचा है, टू बचा है, तो टू प्लस थ्री, और यहाँ देखो क्या बचा है, वन बाई एक्स का पावर टू है, वन बाई एक्स का पावर टू है, तो x का पावर टू को ऊपर लेके चलते हैं तो x का पावर माइनस टू आ जाएगा और माइनस वन बाई, अच्छा यहाँ क्या है तुम्हारा वन बाई एक्स का पावर सिक्स है, तो ऊपर लेके जाने में जो पावर जो नीचे है ना एक्स का पावर सिक्स को, उसको ऊपर लेके चले जाएंगे तो हमको क्या होगा, सॉल्व करना आसान हो जाएगा, इजी हो जाएगा। तो यहाँ आ जाएगा हमारा एक्स का पावर माइनस सिक्स और ये पूरा हो गया डी एक्स। समझ में आ गया बात? तो चलो ठीक है, इसको अब, अब देखो ये जो है हमारा सॉल्व होने वाले कंडीशन में आ गया है। तो सबसे पहले तो सबको सेपरेट आउट कर लेते हैं। तो I equal to क्या आ रहा है तुम्हारा, x to the power six d x minus three तो तुम्हारा कांस्टेंट है बाहर ले लो, x square d x plus three बाहर ले लो, x का power minus two d x और माइनस integration x का power minus six d x. अच्छा अब तो बहुत एक सिंपल फार्मूला पिछले क्लास में ही बताए थे, आज फिर से बता देते हैं एक बार। क्या integration देखो क्या होता है हमारा, integration x का पावर n dx क्या होता है हमारा, x का power n plus one by n plus one और प्लस सी, ये होता है हमारा integration x का पावर n dx। तो x का power n plus one by n plus one plus ये हो जाता है हमारा। तो बस अब यही फॉर्मूला का यूज़ करेंगे हम लोग यहाँ पर। तो थोड़ा देखो क्या आ रहा है तुम्हारा, तो I equals to क्या आ गया तुम्हारा, x का पावर सिक्स, तो इसका integration क्या हो जाएगा, x का पावर n प्लस वन होता है तो six plus one seven by seven minus three, x का पावर टू है, टू प्लस वन क्या आ जाएगा three by three plus three, x का पावर देखो तो क्या माइनस टू प्लस वन करेंगे बेटा, माइनस टू प्लस वन क्या आ जाएगा माइनस वन और नीचे भी माइनस वन और माइनस फाइव एक्स का सॉरी माइनस फाइव नहीं है यहाँ पर हमारा, x का पावर क्या है माइनस सिक्स, तो x का power minus six plus one तो माइनस फाइव, और नीचे भी आ जाएगा मेरा माइनस फाइव और प्लस कांस्टेंट आ गया हमारा c। समझ में आ रहा है मेरा बात? तो अब देखो यहाँ से जो जो कैंसिल होता है उसको तो पहले कैंसिल कर लेते हैं। तो देखो पहला तो क्या हो रहा है हमारा, यहाँ तो पहले वाले टर्म में कुछ कैंसिल नहीं हो रहा है, दूसरे में क्या हो रहा है थ्री और थ्री मेरा कैंसिल हो गया, इधर भी कुछ कैंसिल नहीं, यहाँ भी कुछ कैंसिल नहीं। तो चलो अब इसको लेकर आगे बढ़ते हैं। तो चलो देखो क्या आ रहा है हमारा, I equals to x का power seven by seven minus x का पावर थ्री, और देखो यहाँ पे minus plus minus plus minus plus minus हो गया, नीचे वन का कुछ आ, कुछ लेना देना नहीं बचा, और हुआ थ्री, और x का पावर वन है ना, तो x का पावर वन, तो x का पावर वन को वन बाय एक्स लिख देते हैं। फिर यहाँ पर माइनस माइनस प्लस, और क्या आ रहा है तुम्हारा वन बाय फाइव, और x का पावर माइनस फाइव है ना, x का पावर माइनस फाइव, तो उसको भी हम लोग लिख सकते हैं वन बाय एक्स का पावर फाइव माइनस फाइव को, और प्लस सी, ठीक है। और फाइनली हम लोग इसको अरेंज कर कर लिख देते हैं, अब हम लोग अरेंज कर कर लिख देते हैं। तो क्या आ रहा है हमारा I equals to x to the power seven by seven minus x cube minus three by x और plus one by five x का पावर फाइव और प्लस सी, ठीक है। और यही हमारा आंसर है। तो एक बार आंसर चेक कर लो सब लोग, क्या है हमारा x का power seven by seven plus one by five x का पावर फाइव, ठीक है, minus x cube minus three by x plus c, ठीक है, बिल्कुल हमारा आंसर सही है। बस क्या किया है कि इस वाले चीज को पहले लिख दिया, इसको बाद में लिख दिया, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, आप पहले लिखो बाद में लिखो, आंसर सही है हमारा। तो यही हमारा आंसर है। समझ में आ गया सब लोगों को? तो आप लोग इसको अच्छे से नोट कर लो। और चलो अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है integral root x minus one by root x d x. हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारा root x minus one by root x d x. तो चलो ठीक है। अच्छा एक बात समझाए थे हम कि रूट एक्स क्या होता है, अगर ध्यान दो रूट एक्स के बारे में देखो तो क्या आता है रूट एक्स, तो रूट एक्स जो है ना इसका मतलब होता है एक्स का power one by two, root x होता है एक्स का पावर वन बाई टू, ठीक है। तो रूट एक्स का पावर एक्स का पावर वन बाई टू होता है। तो यहाँ पर चलो लिखते हैं हम लोग, इसको सॉल्व करते हैं। तो देखो क्या आ रहा है हमारा, I equals to integral root x है यहाँ पर, root x minus one by root x d x है, तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, तो I equals to integral, देखो यहाँ पर रूट एक्स, रूट एक्स का पावर क्या होता है वन बाई टू हो जाएगा, ठीक है। तो देखो x का पावर क्या आ गया तुम्हारा वन बाई टू और minus one by root x क्या है तुम्हारा, x का पावर क्या आ गया तुम्हारा वन बाई टू आ गया, और ये पूरा का पूरा क्या हो गया हमारा dx हो गया, ये पूरा का पूरा क्या हो गया हमारा dx हो गया, ठीक है। तो चलो अब देखो समझो बात यहाँ पर, देखो यहाँ हम लोग क्या करते हैं, ये क्या है तुम्हारा, x का पावर वन बाई टू को ऊपर लेकर जाते हैं, x का पावर वन बाई टू को ऊपर लेकर जाते हैं, तो i equals to क्या है तुम्हारा, x का पावर वन बाई टू और माइनस, ठीक है, x का पावर वन बाई टू को ऊपर लेके जाएंगे, x का पावर वन बाई टू, तो x का पावर माइनस वन बाई टू हो जाएगा और क्या हो जाएगा तुम्हारा, dx हो जाएगा, ठीक है, और क्या हो जाएगा तुम्हारा, चलो देखो dx हो गया। अब हम लोग इसको सेपरेट कर लेंगे, तो i equals to क्या आ रहा है तुम्हारा, x का power one by two d x और माइनस इंटीग्रल x का power minus one by two d x, ये हो गया हमारा, ठीक है। चलो अब हम लोग इसको क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। तो फिर देखो यहाँ पर वही फॉर्मूला आ रहा है, क्या फॉर्मूला आ रहा है, integration x का पावर n dx, क्या होता है सबको याद हो गया, जल्दी से बताओ, x का power n plus one by n plus one और प्लस सी, यही होता है हमारा। तो चलो ठीक है, अब हम लोग इसको यहाँ पर इंटीग्रेट कर देते हैं। तो i equals to क्या आया हमारा, देखो ध्यान से, i equals to क्या आया हमारा, x का power one by two plus one by one by two plus one minus, यहाँ पर क्या करेंगे, x का power minus one by two plus one by minus one by two plus one और प्लस सी हो जाएगा हमारा। तो चलो अब इसको सॉल्व कर देते हैं। I equals to क्या आ रहा है, x का power one by two plus one तो कितना आ गया थ्री बाई टू, और नीचे भी क्या आ गया थ्री बाई टू, और माइनस x का power minus one by two plus one, तो यहाँ भी वन बाई टू आ गया और ये भी वन बाई टू आ गया और प्लस सी आ गया। चलो बस इसको अब अरेंज करके लिखने की जरूरत है हमको। तो यहाँ पर देखो मेरा जो डिनोमिनेटर है उसमें थ्री बाई टू है, तो जब हम लोग इसको न्यूमरेटर में लेके जाएंगे तो वो टू बाई थ्री बन जाएगा, x का पावर थ्री बाई टू हो रहा है, x का पावर थ्री बाई टू हो रहा है और माइनस वन बाई टू है, ऊपर जाके क्या बन जाएगा टू एक्स का पावर वन बाई टू आ रहा है और प्लस सी आ रहा है, ठीक है। तो अभी देखो यहाँ से क्या हो रहा है, i equals to two by three x का पावर थ्री बाई टू और माइनस टू, अच्छा x का पावर वन बाई टू को क्या लिख सकते हैं हम लोग, रूट एक्स लिख सकते हैं प्लस सी, ठीक है। और यही हमारा आंसर है, एक बार चेक कर लो सब लोग इस आंसर को, सही है कि नहीं है। तो यहाँ पर आंसर में ना रूट नहीं किया है, वन बाई टू ही छोड़ दिया है, तो कोई बात नहीं है, हम लोग भी छोड़ देंगे उतना पे ही। तो यहाँ से छोड़ दो, ये लाइन लिखने की जरूरत ही नहीं है हमको, ये लाइन लिखने की जरूरत ही नहीं है, यही हमारा आंसर आ गया, ठीक है, यही हमारा आंसर आ गया, समझ में आ गया। तो इसको आप लोग जल्दी से नोट कर लो। तो चलो हम लोग अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
देखो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, integral root under x plus one by root x का होल स्क्वायर। जैसे ही हमने होल स्क्वायर देखा, जैसे ही हमने होल स्क्वायर देखा तो मेरे दिमाग में आया अच्छा ए प्लस बी का होल स्क्वायर है हमारा। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है a square plus two a b plus b square. याद होगा ही फॉर्मूला, ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है a square plus two a b plus b square. तो यहाँ भी हम लोग इसी फॉर्मूला का यूज करेंगे। तो सबसे पहले तो इंटीग्रल क्या है हमारा, I equal to लिख लेते हैं यहाँ root x plus one by root x का होल स्क्वायर और ये है डी एक्स। तो ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर इसको तोड़ दो, तो ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ो तो ए स्क्वायर क्या आ रहा है, रूट एक्स का स्क्वायर आ रहा है, रूट एक्स का square plus two a b, two a के जगह रूट एक्स और बी के जगह वन बाई रूट एक्स और plus b square one by root x का होल स्क्वायर आ गया, और इस पूरे का क्या हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा, इस पूरे का क्या हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा। ठीक है, तो अच्छा एक बात और बताओ, समझो ध्यान से, एक बात समझो, क्या होता है कि अगर हम लोग क्या करें, रूट एक्स का स्क्वायर करें तो रूट एक्स का स्क्वायर क्या हो जाएगा, root x into root x, ठीक है, और रूट के अंदर x इंटू एक्स हो गया तो एक x बाहर आ जाता है। तो अगर किसी भी नंबर का रूट है और उसका स्क्वायर करते हैं तो उसका ना स्क्वायर जो है आ, उसका रूट हट जाता है, सिर्फ x लिख देते हैं। तो यहाँ भी हम लोग अब क्या करेंगे, यहाँ भी देखो क्या हो गया हमारा, I equal to integration, यहाँ से क्या आ रहा है तुम्हारा रूट एक्स का स्क्वायर, तो क्या आ रहा है तुम्हारा x, x आ गया, रूट एक्स का स्क्वायर x आ गया प्लस, अच्छा यहाँ देखो थोड़ा ध्यान से क्या है हमारा, रूट एक्स नीचे है और ऊपर है, कट गया, क्या बचा यहाँ पर सिर्फ टू बच गया, तो यहाँ पर सिर्फ टू बचा, और प्लस यहाँ देखो क्या है वन बाई रूट एक्स का स्क्वायर, तो वन बाई रूट एक्स का स्क्वायर क्या आ रहा है, वन बाई एक्स आ गया, और ये क्या है हमारा डी एक्स। तो चलो अब ये इंटीग्रेबल है, अब इसको हम इजीली इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो चलो इसको तो सबसे पहले सेपरेट कर लेते हैं हम लोग। तो I equal to क्या है तुम्हारा integration, सबसे पहले क्या करेंगे x d x plus two तो हटाओ कांस्टेंट है तो सिर्फ क्या बचा d x plus integration one by x d x, ये बचा one by x d x. तो अब थोड़ा देखो, अब तो पता ही होगा x डी एक्स का integration क्या होता है, जल्दी से बताओ। तो एक्स स्क्वायर बाई टू होता है, प्लस टू तो ठीक है, डी एक्स का integration क्या होता है, डी एक्स का integration x होता है। अब प्लस अब क्या है तुम्हारा <clears throat> integration one by x d x है, तो जल्दी से बताओ कि one by x d x का integration क्या होगा, तो ये हो जाएगा लॉग मॉडुलस एक्स और प्लस integration का कांस्टेंट दे देंगे सी, और यही हमारा आंसर है। तो आप लोग एक बार जल्दी से आंसर चेक कर लो। तो हमारा आंसर है x square by two plus log modulus x plus two x plus c, बिल्कुल सही है हमारा, ठीक है। अच्छा ये सब देखो ना, आंसर जो बुक में दिया हुआ है उसका ऑर्डर इधर उधर हो सकता है, ये कोई बड़ी बात नहीं है, ऑर्डर इधर उधर हो सकता है, हमारा आंसर सही है। ऑर्डर इधर उधर होने से क्या है ना, आंसर गलत नहीं होता है, वो सही होता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यही है, तो आप लोग बच्चों जल्दी से इसको नोट कर लो।
तो चलो अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखो ये क्वेश्चन नंबर फोर का फोर है हमारा, ये क्वेश्चन नंबर फोर का फोर है हमारा। देखो क्वेश्चन क्या है हमारा, integration one plus two x का whole cube by x four है। तो फिर से देखो अभी तुरंत हम लोग बात किए थे, हमारे पास क्या I equal to क्या है तुम्हारा वन प्लस टू एक्स का होल क्यूब बाई क्या है तुम्हारा फोर है, सही बात, x का पावर फोर है, x का पावर फोर है, ठीक है। तो ऊपर में तो क्या आ रहा है हमारा वन प्लस एक्स का होल क्यूब है, ऊपर में क्या आ रहा है हमारा वन प्लस एक्स का होल क्यूब है। तो हम लोग ना a प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला तो पर उसको तोड़ेंगे ऊपर वाले को। तो फिर से पता ही है तुमको a प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता है, a प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला होता है a square sorry a cube a cube plus three a square b plus three a b square plus b cube, ये फॉर्मूला होता है हमारा, ठीक है। तो इसी फॉर्मूला पे हम लोग इसको तोड़ देंगे। तो I equal to देखो क्या आ रहा है हमारा integration a प्लस बी का होल क्यूब, तो a cube plus three a square मतलब वन का स्क्वायर, b कहने का मतलब two x plus three a one और बी स्क्वायर, तो b कहने का मतलब टू एक्स का स्क्वायर प्लस बी क्यूब मतलब टू एक्स का होल क्यूब बाय एक्स का पावर फोर और ये है हमारा dx, ठीक है। तो चलो अब इसको और सॉल्व करते हैं, थोड़ा सा इजी बनाते हैं। वन क्यूब तो वन आ गया, प्लस थ्री वन का स्क्वायर वन, थ्री वन जा थ्री, टू जा सिक्स एक्स आ गया, प्लस थ्री इंटू ये टू एक्स का स्क्वायर है ना, टू एक्स का स्क्वायर तो कितना आ गया four x square, three into four x square plus two का क्यूब कितना आ रहा है एट एक्स क्यूब बाई कितना आ रहा है हमारा एक्स का पावर क्या है तुम्हारा फोर है और ये क्या है तुम्हारा डी एक्स है, ठीक है। तो चलो देखो हम लोग क्या करते हैं, सारे को क्या करते हैं, अब ये जो है ना I equal to x का पावर फोर एक्चुअली में क्या है सबके नीचे है। तो बेटा इसके लिए क्या ध्यान दो, क्या तुमको ध्यान में रहना चाहिए कि हम लोग को पता है कि अगर a plus b by x है ना तो ये x जो है a के नीचे भी है और ये x जो है ना वो b के भी नीचे है। इस बात को ध्यान देना कि जितना भी टर्म है सबके नीचे जाएगा ये, तो सबके नीचे ले लेंगे हम लोग इसको, तो सबके नीचे लेंगे तो देखो क्या आ रहा है हमारा integration वन बाय एक्स का power four six x by x का पावर फोर प्लस फोर थ्री जा twelve x square by x का power four plus eight x cube by x का पावर फोर, ये आ गया। और इस पूरे का क्या है तुम्हारा dx है, पूरे का क्या है तुम्हारा dx है। तो ध्यान दो यहाँ से क्या क्या हम लोग काट सकते हैं, तो देखो क्या क्या काट सकते हैं, यहाँ पर x का पावर वन है, यहाँ पर फोर है, तो ये काट के कितना बचेगा, थ्री बचेगा। यहाँ पर x का पावर टू है वो कट गया, यहाँ पर फोर में से दो कटा तो दो बचा, और यहाँ पर x का पावर क्यूब है और नीचे फोर है, तो बस एक x बच गया यहाँ पर, ठीक है। तो हमारा जो अब कटने के बाद जो बना वो देखो क्या बन रहा है, वो बन रहा है i equals to integration one by x का पावर फोर और plus six by x cube और plus fourteen by x square और प्लस एट बाई एक्स, और ये क्या है तुम्हारा dx है, ये क्या है तुम्हारा dx है, ठीक है। तो एक बात इसमें देखो ध्यान से क्या आ रहा है, एक बात देखो ध्यान से क्या आ रहा है, तो समझो इसमें से जो हम लोग क्या कर पाएंगे कि कुछ जैसे कि यहाँ पर ना one by x square, one by x square, ठीक है। तो हम लोग को एक बात को हमेशा ध्यान देना चाहिए कि वन बाय एक्स स्क्वायर का integration बार बार आएगा, वन बाय एक्स स्क्वायर का integration, और इजी भी होता है, तो इसको है ना फॉर्मूला की तरह हम लोग स्टैंडर्ड फार्मूला की तरह यूज करेंगे। तो देखो जैसे कि integration one by x square है ना, तो ये क्या होता है, ये होता है minus one by x plus c. कैसे ऐसा होता है समझ लो बात, इसलिए ऐसा होता है क्योंकि हम लोग को पता है d by d x one by x equal to क्या होता है, minus one by x square होता है। तो वन बाय एक्स का डिफ्रेंशिएशन कितना होता है, minus one by x square. तो हम यहाँ माइनस ना इसके साथ ले लेते हैं, तो माइनस वन बाय एक्स और ये है डी बाई डी एक्स, ठीक है, इक्वल टू क्या आ रहा है तुम्हारा वन बाय एक्स स्क्वायर। तो जब one by minus one by x का डिफ्रेंशिएशन हो गया वन बाय एक्स स्क्वायर, तो वन बाय एक्स स्क्वायर का integration क्या हो जाएगा, माइनस वन बाय एक्स। तो ये फॉर्मूला आता है। एक तरीका तो ये हो गया, और तुम चाहते हो कि नहीं इसका हम ना और बनाएं, एक फॉर्मूला ये आ गया, ये तो समझ गया ऐसे होता है। दूसरा अगर तुम सोच रहे हो कि नहीं इसको जो है ना थोड़ा सा सर आप प्रूफ करके दिखाओ, तो हम प्रूफ करके दिखाते हैं क्या होता है। जैसे इसका integration है, तो integration क्या है, एक्चुअली यहाँ dx भी है, तो x का power minus two d x आ गया, तो ये क्या आ गया, x का power minus two plus one by minus two plus one और प्लस सी आ गया। तो यहाँ से देखो क्या आ रहा है तुम्हारा, यहाँ पे x का पावर माइनस वन आ गया और माइनस वन प्लस सी आ गया, आ गया ना। तो अब थोड़ा देखो ध्यान से, यहाँ क्या आ रहा है, माइनस तो इधर ले लो और वन बाय एक्स ले लो और प्लस सी ले लो, तो आ गया। तो हम लोग क्या करेंगे, x square one by x square d x का जो है ना integration जो है हम लोग हमेशा याद रख लो इसको बार बार, अब अब जो है हम लोग उस तरह से नहीं तोड़ेंगे। One by x square d x का integration क्या करेंगे, minus one by x plus c कहेंगे, ठीक है। तो अब देखो हमारे पास, और इसका तो हम लोग इजीली कर सकते हैं। तो अब हम लोग देखते हैं जिसका जिसका integration करना है अपने को उसको अलग कर लेते हैं। तो पहला वन बाय एक्स का पावर को बेटा एक्स का power minus four d x लिख सकते हैं, ठीक है। अच्छा प्लस सिक्स तो बाहर निकाल लो, x का पावर थ्री नीचे है तो माइनस थ्री डी एक्स भी लिख सकते हैं, प्लस फोर्टीन बाहर ले लो, तो अब क्या बचा तुम्हारा fourteen, sorry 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 fourteen नहीं है भाई, फोर थ्री जा ट्वेल्व है, फोर थ्री जा ट्वेल्व है, तो ये ट्वेल्व करना था अपने को, ये ट्वेल्व करना था, ये ट्वेल्व कर लो, ये क्या कर लो तुम्हारा ट्वेल्व कर लो, ठीक है, ये ट्वेल्व कर लो, तो यहाँ भी मेरा क्या आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। अच्छा ट्वेल्व आ गया, वन बाई एक्स स्क्वायर और ये क्या है हमारा डी एक्स है, और प्लस क्या है एट बाहर ले लो, एट बाहर ले लो, क्या बच रहा है हमारा वन बाई एक्स और ये डी एक्स बच गया, ठीक है। तो चलो ये आ गया तुम्हारा, ठीक है। तो ये वाला फोर्टीन ठीक कर लेना तुम लोग, ये वाला फोर थ्री जा ट्वेल्व होगा, हम फोर्टीन लिख दिए, तो उसको ठीक कर लेना फिर से। तो देखो अब यहाँ पे ये आ गया। अब हम लोग इसको इजीली इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो I equal to देखो क्या आ रहा है तुम्हारा, x का पावर माइनस फोर है, तो x का पावर माइनस फोर और प्लस वन, तो minus three by minus three plus six, x का power minus three plus one minus two by minus two plus twelve. अच्छा अभी तुरंत पढ़े हम लोग, वन बाई एक्स स्क्वायर का integration क्या होगा, माइनस वन बाई एक्स, ठीक है, और eight one by x d x का क्या होता है, लॉग मॉडुलस एक्स और प्लस सी, ये हो गया तुम्हारा। अब जो जो काट सकते हैं वो सबको काट दो, तो यहाँ से कट रहा है टू थ्री जा सिक्स, और कहीं से कुछ कटेगा नहीं कटेगा, और तो चलो अब हम लोग लिख लेते हैं पूरा, ठीक है। तो क्या आ रहा है तुम्हारा I equal to ये माइनस वन बाई थ्री और x का पावर माइनस थ्री है, नीचे लेके जाएंगे तो x का पावर थ्री हो जाएगा। देखो यहाँ पर ये माइनस प्लस माइनस थ्री और ये क्या है तुम्हारा x का पावर माइनस टू है तो वन बाई एक्स स्क्वायर ऐसा आ गया तुम्हारा, और plus minus minus twelve by x plus eight log modulus x plus c, और यही हमारा आंसर होगा। आप लोग एक बार चेक कर लो आंसर, तो आंसर चेक कर लो, देख लेते हैं आंसर क्या है, minus one by three x square plus eight log modulus x minus three by x square minus twelve by x plus c. बिल्कुल सही आंसर है, बस इसको अरेंज कर दिया है, तो कर लो अरेंज इसको एक बार, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से क्या आया, minus one by three x cube इसको लिख दिए और थ्री एक्स क्यूब इसको लिख दिए, फिर ना ये लॉग वाला लिखा हुआ है तो plus eight log modulus x लिख दिए, ठीक है। फिर क्या लिखा हुआ है, minus three by x square और फिर क्या है माइनस ट्वेल्व बाई एक्स, बस इसको अरेंज कर दिया और कुछ भी नहीं है, और यही अपना आंसर है, ठीक है। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा, तो आप लोग इसको जल्दी से नोट कर लो, आप लोग इसको जल्दी से नोट करो, ठीक है। तो चलो हम लोग अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, वन प्लस एक्स का whole cube by root x है, वन प्लस एक्स का होल क्यूब बाय क्या है तुम्हारा रूट एक्स है, ठीक है। तो अब चलो देखो ध्यान से, तो I equal to क्या है हमारा, integration वन प्लस एक्स का whole cube by root x और डी एक्स। तो a plus B का होल क्यूब पर तोड़ देते हैं, और अभी तुरंत हम लोग पिछले ही सम में किए थे a plus B का होल क्यूब। अच्छा ना, आपको अगर फॉर्मूला याद नहीं हो ना तो हर बार सम में अगर फॉर्मूला आता है तो आप जरूर लिखा करो, हर बार जो सम में फॉर्मूला आता है तो आप जरूर लिखा करो, उससे क्या होगा, फॉर्मूला याद आ जाएगा, ठीक है। और जब फॉर्मूला याद हो जाएगा ना तब सम बनाने में बहुत मजा आता है, तो इसीलिए फॉर्मूला सब लोग तो अच्छे से याद कर लेना ही सबको। तो चलो ठीक है, देखो अभी यहाँ पे तो a plus B का होल क्यूब क्या होता है, a cube plus three a square b plus three a b square और प्लस बी क्यूब, ऐसा हो जाता है, ठीक है। तो देखो यहाँ से क्या आ रहा है तुम्हारा, तो this implies I equals to one plus x का होल क्यूब, तो ए क्यूब वन का cube plus three a square मतलब वन का स्क्वायर बी के जगह x plus three a one और b square x square plus b cube मतलब एक्स का क्यूब बाई कितना हो गया तुम्हारा रूट एक्स, बाई क्या हो गया तुम्हारा रूट एक्स। अच्छा रूट एक्स को जो है ना रूट एक्स आ गया और ये क्या है तुम्हारा डी एक्स, ठीक है। तो चलो इसको लेकर आगे बढ़ते हैं। तो एक्चुअली में क्या है तुम्हारा ये i equal to one cube, सबके नीचे रूट एक्स, तो वन क्यूब क्या आया one by root x plus three into one का square one, three x by root x, three x by root x, फिर क्या है तुम्हारा three x square by root x plus x cube by root x, ये है तुम्हारा। और पूरा क्या है हमारा फिर डी एक्स है, पूरा क्या है हमारा डी एक्स है। तो चलो देखो ध्यान से, तो this implies I equals to, I equals to देखो क्या हो रहा है हमारा, यहाँ पर ना। अच्छा एक चीज़ और देख लो बेटा, एक चीज़ और देख लो, क्योंकि ना इस बात को अगर तुम आसानी से यूज़ करते हो, ये अगर तुम्हारे दिमाग में चलते रहता है कि डिफ्रेंसिएशन का जो रिवर्स प्रोसेस होता है ना वो integration होता है, तो तुम ना बहुत ईजिली integration बना सकते हो, ठीक है। अच्छा अभी ना यहाँ पर हम ना ये वन बाय रूट एक्स देखकर हमको क्या याद आया, हमको याद आया कि हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग ऐसा कर सकते हैं क्या कि अगर मान लो हम लोग को याद है d by d x root x, d by d x root x का डिफ्रेंसिएशन क्या होता था one by two root x, याद है। तो इस टू को उठाकर अगर यहाँ ले आए, इस टू को उठाकर यहाँ ले आए तो d by D x, और इस टू को उठाकर यहाँ ले आए तो टू रूट एक्स हो जाएगा, और इसका differentiation one by root x हो गया। तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका differentiation one by root x हो गया। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हम लोग integration करते हैं one by root x d x का, तो उसका कितना आ जाएगा integration, टू रूट एक्स आ जाएगा और प्लस सी आ जाएगा, ठीक है। तो इसको तुम बना भी सकते हो, और ये हम तुमको दिखाएं कि क्योंकि रिवर्स प्रोसेस होता है तो वन बाय रूट एक्स का integration क्या आएगा टू रूट एक्स। तो इसको अगर ये बताने के पीछे मेरा क्या ख्याल था कि हम ना इसके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे, ये क्योंकि हमारा वन बाय रूट एक्स है और इसको तो हम लोग डायरेक्ट टू रूट एक्स लिख सकते हैं, तो इसके लिए हम इसको कुछ नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया तुम्हारा one by root x d x plus three तो कॉन्स्टेंट है, हटाओ, ये x है और नीचे रूट एक्स है। अच्छा ये भी तुम्हारे दिमाग में एक बात चलते रहना चाहिए, क्या चलते रहना चाहिए कि x का मतलब जो होता है ना बेटा वो दो बार रूट एक्स होता है, root x into root x. तो ऊपर में अगर ध्यान से देखो तो ये x ना दो बार लिखा हुआ है, root x into root x, है ना, और इसके नीचे अगर हम लोग रूट एक्स कर रहे हैं तो इसके नीचे रूट एक्स कर रहे हैं तो कट के क्या बचा, रूट एक्स बच गया। तो यहाँ सिर्फ क्या बचा हुआ है हमारा, रूट एक्स बचा हुआ है। क्या बचा हुआ है, root x d x plus यहां से थ्री बाहर निकालो, ऊपर क्या x square by root x है, तो x square by root x है। तो अभी मतलब रूट एक्स का मतलब क्या होता है, रूट एक्स का मतलब होता है कि रूट एक्स का मतलब होता है एक्स का पावर वन बाई टू, x का पावर वन बाई टू। तो ध्यान से देखो ऊपर लिखा हुआ है थ्री एक्स स्क्वायर, नीचे लिखा हुआ है एक्स का पावर वन बाई टू, है ना। तो अब ध्यान, अगर इसमें ध्यान दोगे तो ऊपर लिखा हुआ है एक्स, एक्स का पावर टू और नीचे लिखा हुआ है एक्स का power one by two d d x, और प्लस फिर लास्ट में देखो यहाँ क्या लिखा हुआ है एक्स का पावर थ्री और नीचे लिखा हुआ है एक्स का power one by two d x. चलो एक स्टेप और कर ही लेते हैं। तो देखो यहाँ से i इक्वल टू क्या आ रहा है तुम्हारा वन बाई रूट एक्स तो रख ही लेते हैं क्योंकि इसका हम ना डायरेक्ट integration करने वाले हैं, थ्री और ये रूट एक्स को क्या बोलते हैं एक्स का power one by two d x और प्लस थ्री। अब देखो यहाँ पर जब बेस सेम हो ना और डिवाइड में पावर घट जाता है तो x का power two minus one by two कर देंगे, तो two minus one by two करेंगे तो क्या आ जाएगा x का पावर थ्री बाई टू आ जाएगा और dx आ गया। और यहाँ क्या हो जाएगा integration x का power three minus one by two, three में वन बाई टू माइनस करो तो कितना आ जाएगा three minus one by two, six minus one तो फाइव बाई टू बच गया और ये dx हो गया हमारा। समझ में आया बात? तो ये dx हो गया हमारा। तो अब चलो आ, इधर जो है हमारा वो अलग है, इधर नहीं है हमारा, इधर हटाओ, इधर इधर अलग है, रफ था ये हमारा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, थोड़ा देखो ध्यान से। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं तो देखो अब हम लोग पूरा इंटीग्रेट करना स्टार्ट करते हैं। तो i equal to one by root x का तो अभी तुरंत पढ़ाए थे, वन बाई रूट एक्स का integration क्या आ जाएगा two root x plus three, x का पावर वन बाई टू है तो क्या हो जाएगा x का power one by two plus one by one by two plus one हो जाएगा, प्लस थ्री एक्स का पावर थ्री बाई टू है तो x का पावर थ्री बाई टू क्या आ जाएगा x का power three by two plus one by three by two plus one हो जाएगा और plus five x, sorry x यहाँ पर क्या x का पावर फाइव बाई टू है तो क्या हो जाएगा x का power five by two plus one by five by two plus one और प्लस क्या आ जाएगा सी। तो चलो इसको सॉल्व करते हैं। देखो क्या आ रहा है हमारा i equal to two root x और प्लस थ्री एक्स का power one by two plus one three by two by three by two plus three और यहाँ क्या है तुम्हारा x का power five by two by five by two और प्लस x का power five by two plus one कितना आ रहा है seven by two by seven by two और प्लस सी आ रहा है। ठीक है, तो चलो देखो अब हम लोग क्या करते हैं, सारे न्यूमरेटर वाले को डिनोमिनेटर वाले को ऊपर लेके चलते हैं। तो यहाँ से आ गया टू रूट एक्स और प्लस थ्री, इसको लेके जाएंगे तो क्या आ जाएगा टू बाई थ्री एक्स का power three by two, three into क्या आ जाएगा टू बाई फाइव एक्स का पावर फाइव बाई टू और ये आ जाएगा टू बाई सेवन एक्स का power seven by two plus c. अब सॉल्व कर देना है बस हमारा, तो जो जो कट सकता है उसको देख लेते हैं हम लोग क्या क्या कट सकता है। तो देखो यहाँ से ये थ्री और ये थ्री कैंसिल हो गया, और कुछ कैंसिल होगा क्या? नहीं, और कुछ कैंसिल नहीं हो रहा है। तो अब यहाँ से देखो क्या है तुम्हारा i equal to two root x plus two x का power three by two plus three two जा सिक्स बाई फाइव एक्स का पावर, एक्स का पावर क्या है तुम्हारा five by two plus two by seven x का पावर क्या है तुम्हारा seven by two plus c. तो यही हमारा आंसर होना चाहिए, ठीक है। तो आप लोग एक बार चेक कर लो आंसर क्या है, two root x plus two by seven x का power seven by two plus two x का power three by two plus six by five x का power five by two plus c. बिल्कुल सही आंसर है यही हमारा, बस वो अरेंज कर कर लिख दिया है, क्या लिखा है वो अरेंज कर कर, तो हम लोग भी एक बार लिख लो अरेंज करके, कोई दिक्कत नहीं है। ये है तुम्हारा टू रूट एक्स, अब ये वाला टर्म जो है लास्ट वाला जो ये टर्म है टू बाई सेवन एक्स का पावर सेवन बाई टू को वो पहले लिख दिया है, तो टू बाई सेवन एक्स का पावर सेवन बाई एक्स का पावर सेवन बाई टू को यहाँ लिख दिया है। फिर प्लस फिर क्या किया है, आ, फिर क्या है तुम्हारा सिक्स बाई टू एक्स का पावर थ्री बाई टू को लिखा है, तो टू एक्स का पावर क्या आ रहा है तुम्हारा थ्री बाई टू को लिख दिया, और फिर क्या किया है सिक्स बाई फाइव एक्स का पावर फाइव बाई टू को लिख दिया और प्लस सी। तो ये हमारा आंसर हो गया। तो जरूरी नहीं है कि हम ये लास्ट वाला लाइन लिखें ही, ऊपर ही हम लोग आंसर लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बस ये तो बस तुम्हारी बुक का आंसर था, इसीलिए आंसर लाने के लिए हमने इसको लिख दिया, ठीक है। तो हमारा यहाँ पर हो गया। चलो हम लोग अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आप लोग इसको जल्दी से नोट कर लो एक बार, ठीक है। अच्छा आगे बढ़ जाते हैं, तो तुम लोग अगर पीछे हो जाओ तो रिमाइंड करके ना वीडियो देख के रिमाइंड करके फिर पॉज करके नोट कर लिया करो अच्छे से, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। देखो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, integration करना है अपने को two x square plus x minus two by x minus two d x, इसका integration करना है। तो देखो आई इक्वल टू क्या है हमारे पास, थोड़ा ध्यान से देखना, two x square plus x minus two by x minus two और ये क्या है तुम्हारा डी एक्स है, ठीक है। तो थोड़ा सा ध्यान दो इसको बनाने के लिए। देखो हम लोग क्या करेंगे, इसको बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा देखो ध्यान से कि इसको ना दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं बेटा, थोड़ा सा इसको आसान बनाते हैं, ध्यान देना थोड़ा सा। तो हम ना एक बार ले लेते हैं two x square by x minus two और प्लस दूसरा हिस्सा में ले लेते हैं x minus two by x minus two, दो हिस्सों में तोड़ लिए इसको, ठीक है। तो देखो फायदा क्या हुआ दो हिस्सों में तोड़ने से कि देखो हमारा ये वाला चीज तो हमारा कैंसिल आउट हो गया, ये और ये देखो कैंसिल आउट हो गया और वन बन गया हमारा ये, ठीक है। ये कैंसिल आउट हो गया, क्या बना, वन बना, ठीक है। तो अब देखो हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या आ जाएगा, I equal to integration Two x square by x minus two d x और प्लस integration, यहाँ तो वन बचा, वन इंटू डी एक्स तो बस डी एक्स बच गया, ठीक है। अब देखो ये तो डी एक्स तो ईजिली हम लोग इंटीग्रेट कर लेंगे। अब इसके बारे में कुछ सोचो, इसके बारे में कुछ सोचो क्या है ये, तो इसका सोचो यहाँ पर। तो इसका क्या करते हैं, इसको थोड़ा और आसान बनाते हैं, तो टू बाहर ले लेते हैं और नीचे क्या है तुम्हारा x माइनस टू है। थोड़ा ध्यान दो, यह है एक्स स्क्वायर, अच्छा आ, यह हमारा एक्स स्क्वायर, ठीक है। अच्छा इसको एक्स स्क्वायर अगर देख रहे हो तो तुम्हारे दिमाग में क्या आ रहा है, कैसे एक्स माइनस टू लाया जाए। तो बेटा इसको हम क्या करते हैं, यहाँ पर माइनस फोर कर देते हैं और प्लस फोर कर देते हैं, ठीक है। इससे कोई फर्क भी नहीं पड़ा और dx हो गया और इधर integration dx चल रहा है। अब देखो यहाँ से क्या कर रहे हैं हम लोग, i equal to to तो बाहर ले लिए और एक्स स्क्वायर माइनस फोर को क्या लिखते हैं, x plus two into x minus two हो गया ना, a square minus b square, तो x plus two into x minus two कर लेते हैं, ठीक है। और नीचे ले लेते हैं यहाँ पर हम लोग क्या, x माइनस टू और यहाँ क्या बचा four by x minus two और इस पूरे का क्या हो गया तुम्हारा dx हो गया और प्लस integration यहाँ भी dx आ गया हमारा। तो देखो जो कट सकता है काट देते हैं हम लोग, देखो क्या कट सकता है, ये वाला x माइनस टू और ये वाला x माइनस टू कट गया हमारा। तो अब देखो हमारे पास integration के लिए क्या क्या बचा है, तो i equal to to तो रहने ही देते हैं, integration x प्लस टू बचा यहाँ और plus four by four by x minus two बचा और ये है तुम्हारा dx और प्लस integration, इधर तो dx, इधर का कोई दिक्कत ही नहीं है, थोड़ा समझते चलना। अब हम लोग इसको पूरे तरह से अलग अलग कर लेते हैं, तो टू रहने देते हैं, अब सबको एक एक करके integration x dx plus two के साथ करेंगे तो integration टू बाहर ले लो dx प्लस यहाँ पर फोर बाहर ले लो integration one by x minus two d x और ये तो बंद हो गया यहाँ से पूरा हम लोग यहाँ बंद कर दिए और प्लस integration dx। चलो भाई अब सबका integration कर ही लेते हैं हम लोग। तो देखो क्या हो रहा है, i इक्वल टू क्या बचा टू और यहाँ ब्रैकेट में x का integration क्या होगा x square by two plus two d x का x आ गया और फोर। थोड़ा देखो ध्यान से, ये one by x minus one है, तो ध्यान दो बेटा ये किसके तरह दिख रहा है, ये किसके तरह दिख रहा है, अगर one by x minus one कर रहे हैं तो ये integration one by x d x के तरह है, है ना, वन बाई लीनियर। तो इसका क्या होता है log modulus x plus c होता है। तो इसका भी हम लोग क्या कर देंगे, इसका भी integration क्या हो जाएगा log modulus x minus two, है ना। तो ये पूरा integration हो गया और ये वाला dx का क्या हो गया x और कांस्टेंट ले रहे हैं हम लोग c, कांस्टेंट क्या ले रहे हैं हम लोग c, ठीक है। तो चलो अब हम ना सबको मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो मल्टीप्लाई करते हैं तो इसको टू से टू को करेंगे तो two into x square by two, अब प्लस टू टू जा four x plus four two जा eight log modulus x minus two इधर हो गया और प्लस एक्स और प्लस सी। देखते हैं जो जो हम लोग कटा सकते हैं कटा देते हैं उसको, तो देखो क्या क्या कटा सकते हैं, ये टू और ये टू तो कैंसिल हो गया हमारा, और और तो कुछ नहीं हो रहा है, तो चलो ठीक है, अब हम लोग लिख लेते हैं इसको। तो I equals to क्या आ रहा है हमारा, थोड़ा ध्यान दो, एक्स स्क्वायर आ गया और फोर एक्स और प्लस एक्स, तो कितना आ गया हमारा, फाइव एक्स आ गया, plus eight log modulus x minus two, eight log modulus x minus two आ गया हमारा, और प्लस सी आ गया, और यही हमारा आंसर होना चाहिए। एक बार चेक कर लो आंसर, तो क्या है x square plus five x plus eight log x minus two plus c, बिल्कुल सही आंसर है हमारा। और आप लोग समझ भी लिए होंगे इसको, अच्छा क्वेश्चन था, तो इसको आप लोग अच्छे से नोट कर लो, ठीक है। और अगर समझ में नहीं आया तो फिर एक बार रिवाइंड कर कर फिर से एक बार इस वीडियो को देखो, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलो हम लोग चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, बड़ा लंबा चौड़ा सा दिख रहा है क्वेश्चन, बट इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है डरने वाली बात। तो ध्यान दो क्या है हमारा, I equals to क्या है हमारे पास, integration one plus one by one plus x square minus two by root under one minus x square plus five by x root under x square minus one और प्लस ए का पावर एक्स, और ये है हमारा डी एक्स। अच्छा ये सब देखने के साथ ही मेरे दिमाग में देखो क्या क्या चलने लगा ना। जैसे ही हमने one by one plus x square देखें तो ना तुरंत दिमाग में फार्मूला आने लगा हमारा। फार्मूला याद रखना बहुत ज़रूरी होता है, फार्मूला याद रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो देखो क्या फार्मूला आ रहा है हमारा, ध्यान दो, d by d x tan inverse x, d by d x ठीक ही लिख रहे थे टेन इनवर्स एक्स, तो ये क्या होता है one by one plus x square. इसका मतलब क्या हुआ, डिफ्रेंसिएशन टेन इनवर्स एक्स का one by one plus x square होता है, तो इसका मतलब integration one by one plus x square d x क्या हो जाएगा तुम्हारा, टेन इनवर्स एक्स और प्लस सी हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया बात। फिर उसी तरह तुम देखो यहाँ क्या दिख रहा है, one by root under one minus x square दिख रहा है हमारा, तो इसका मतलब दिमाग में आया तुरंत, अच्छा ये क्या किसका integration डिफ्रेंसिएशन होता था, तो d by d x sine inverse x का जो है ना डिफ्रेंसिएशन होता था one by root under one minus x square. याद आया कुछ कुछ डिफ्रेंसिएशन में हम लोगों ने ये पढ़ा था। तो इसका मतलब अगर d by d x sine inverse x का one by root under one minus x square हो रहा है, इसका मतलब इसका जो integration होगा integration one by root under one minus x square d x, तो ये किस किसका integration क्या हो जाएगा तुम्हारा, sine inverse x plus c, ठीक है। ये हो गया तुम्हारा। तो ये हमारा एक फॉर्मूला ये बना, एक फॉर्मूला ये बन गया हमारा, एक फॉर्मूला ये बन गया हमारा, integration ये वाला बन गया तुम्हारा, है ना। चलो अब थोड़ा सा कुछ और आगे बढ़ लो, और आगे बढ़ लो। देखो अब हमको क्या दिख रहा है ऐसा, तो याद करो क्या होता था, कि d by d x sec inverse x, sec inverse x क्या होता था, one by x root under x square minus one. तो इसका मतलब इसका अगर integration करें हम लोग one by x root under x square minus one d x, तो इसका integration क्या आ जाएगा, sec inverse x plus c. तो ये भी हमारा एक फार्मूला बन गया। तो अगर आपको डिफ्रेंसिएशन याद है तो आप आराम से integration कर सकते हैं, आपको डिफ्रेंसिएशन याद है तो आप आराम से integration कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो अब हम लोग इसको इसी इसी तीन का यूज़ करके हम लोग काम कर लेते हैं। तो देखो इसको हम लोग लिखते हैं this implies I equals to क्या है हमारा, integration वन है तो डी एक्स लिख देते हैं, plus integration one by one plus x square d x लिख देते हैं, माइनस टू बाहर ले लेते हैं, one by root under one minus x square d x लिख लेते हैं, ठीक है, और प्लस फाइव बाहर ले लेते हैं, integration one by x root under x square minus one d x लिख देते हैं, और प्लस एक और है integration ए का पावर एक्स डी एक्स लिख देते हैं, ठीक है। तो चलो लिख दिए हम लोग ये सब सारा। तो अब अभी तुरंत हम बात कर रहे थे सबका जो है ना, तो i equals to d x का तो integration x हो गया, और one by one plus x square का integration क्या हो गया, अभी तुरंत बोल रहे थे हम लोग, टेन इनवर्स एक्स हो गया, माइनस टू माइनस टू और one by root under one minus x square का क्या आ गया, अभी तुरंत हम लोग पढ़ रहे थे साइन इनवर्स होता है, तो साइन इनवर्स एक्स आ गया, और plus five one by x root under x square minus one का क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा तुम्हारा सेक इनवर्स एक्स, और प्लस ए का पावर एक्स का, ए का पावर एक्स का याद है डिफ्रेंसिएशन क्या, integration क्या होता है, ए का पावर एक्स का integration होता है ए का power x by log a plus c. पिछले क्लास में इस पर हम लोग बात कर लिए थे, तो ये याद रहना चाहिए आपको, और पिछले क्लास में आप लोगों को पढ़ा दिए थे तो याद भी होगी ही होगी। तो ए का पावर एक्स और लॉग ए का power x by log a, a का power x by log a और प्लस सी, और यही हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो आप लोग एक बार आंसर चेक कर लो, x plus tan inverse x minus two sine inverse x plus five sec inverse x plus a का power x by log a plus c, बिल्कुल सही आंसर है। तो आपको समझ में आ गया होगा। तो ये डायरेक्ट फार्मूला बेस था, इसमें घबराने की कोई बात ही नहीं थी, डायरेक्ट फार्मूला बेस था। आप लोग इसको नोट कर लो, आप लोग इसको नोट कर लो, ठीक है। चलो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब देखो हमारा सिक्स का फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, देखो क्या है, I equal to क्या करना है, थोड़ा दिमाग लगाना। अब हम लोग ना थोड़ा टेक्निक यूज करेंगे integration बनाने में, तो इजी बनेगा integration, बहुत इजी बनेगा। एक्स स्क्वायर प्लस वन, और ये क्या हमारा dx है, ये क्या हमारा dx है, ठीक है। तो अब चलो देखो हम क्या कर रहे हैं। अच्छा ना, यहाँ से मेरे दिमाग में आ रहा है क्या कि नीचे एक्स स्क्वायर प्लस वन है तो क्यों ना ऊपर भी एक्स स्क्वायर प्लस वन बनाया जाए। तो यहाँ लिखते हैं एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, और माइनस टू कर देते हैं, क्योंकि माइनस वन था, प्लस वन माइनस टू कर दिए, बाई क्या कर दिए हम यहाँ एक्स स्क्वायर प्लस वन कर दिए और डी एक्स कर दिए। तो आप पूछोगे सर इसका फ़ायदा क्या होगा, तो इसका बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होगा। देखो क्या फ़ायदा हो जाएगा इसका हमको, यही सीखना है, यही तो सीखना है integration में अपने लोगों को। एक्स स्क्वायर प्लस वन है और इसके नीचे भी ले लेते हैं एक्स स्क्वायर प्लस वन और minus two by x square plus one. आया समझ में? वो करने का क्या फ़ायदा था? देखो था ना बहुत फ़ायदा। क्या हुआ हमारा फ़ायदा कि यहाँ से ये और ये तो कट गया, सेम था और वन आ गया, और ये तुम्हारा two by x square plus one है, और टू को अगर कांस्टेंट निकाल लेंगे बाहर, हम लोग कॉमन निकाल बाहर निकाल लेंगे तो one by one plus x square हो गया। और किसका integration होता है जी, इसका integration किसका क्या होता है, टेन इनवर्स एक्स होता है। तो इसलिए हम लोग ऐसा कर लिए। तो देखो अब ये इजीली बनने वाला हो गया। तो I equal to क्या आया तुम्हारा, integration one minus two by x square plus one को ना हम वन प्लस एक्स स्क्वायर लिख लो, कोई बात नहीं है, एक ही बात है। ये आया डी एक्स। चलो एक लाइन और लिख देते हैं हम लोग। तो देखो क्या आ रहा है तुम्हारा, तो I equal to integration d x अब माइनस टू बाहर ले लेते हैं, one by one plus x square d x, ठीक है। अच्छा इस वाले का तो पता चल ही गया डी एक्स का एक्स होगा भाई, माइनस टू होगा। और अभी तुरंत हम लोग बात कर रहे थे ना, कर रहे थे बात क्या, integration one by one plus x square d x क्या होता है भाई, बोलो मेरे साथ सब लोग बोलो जल्दी से, tan inverse x plus c होता है, tan inverse x plus c होता है। मतलब इतना बार अपने लोगों को ये बोलना है ना कि याद हो जाए एकदम मुंह पर, हो, एकदम होठों पर याद रहनी चाहिए integration का सारा का सारा फॉर्मूला। तो ये क्या आ गया तुम्हारा टू और one by one plus x square का integration हो जाएगा टेन इनवर्स एक्स और कांस्टेंट ऑफ integration सी, और यही हमारा आंसर है। एक बार चेक कर लो आंसर सब लोग, ठीक है। तो क्या x minus two tan inverse x plus c, बहुत अच्छा एकदम सही आंसर है हमारा, ठीक है। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो चलो बच्चों अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ऊपर में देखो पावर क्या दे दिया, सिक्स दे दिया है ना, x का पावर सिक्स माइनस वन और नीचे क्या है तुम्हारा एक्स स्क्वायर प्लस वन। तो बिल्कुल ही डरने की जरूरत नहीं है यहाँ पर, क्योंकि नीचे एक्स स्क्वायर प्लस वन है, ऊपर क्या है तुम्हारा x का पावर सिक्स माइनस वन है। तो कैसे लाया जाए, तो हम लोग क्या करते हैं ना, हम लोग क्या करते हैं इसको थोड़ा सा इजी बनाते हैं। तो कैसे इजी बनेगा थोड़ा समझो। हम ना ऐसे करते हैं, थोड़ा देखो ध्यान से, इसको हम लोग ऐसे लिखते हैं, एक बार ऐसे लिखते हैं x का power six by x square plus one और minus one by x square plus one और डी एक्स। जैसे ही ऐसे लिखे ना तो मेरे दिमाग में फट से क्या आएगा, ये देखो ये वाली बात, अच्छा ये one by one plus x square है ये, है ना, एक्स स्क्वायर प्लस वन बोलो या वन प्लस एक्स स्क्वायर बोलो, अच्छा इसका तो टेन इनवर्स हो जाएगा, तो इसको इसके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं, अब जो भी करेंगे इधर करेंगे, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ते हैं, अब देखो क्या होता है। और अब देखो थोड़ा ध्यान से, तो I equal to कर रहे हैं यहाँ पर, ये क्या कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर देखो ध्यान से कि इसको हम लोग लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर, एक्स का पावर सिक्स है ना, एक बार प्लस वन कर लेते हैं, एक बार माइनस वन कर लेते हैं, एक बार प्लस वन कर लेते हैं, एक बार क्या कर लेते हैं माइनस वन कर लेते हैं। तो और यहाँ कर लेते हैं एक्स स्क्वायर प्लस वन और यहाँ क्या है minus one by x square plus one और ये पूरा का पूरा डी एक्स है। अच्छा यहाँ पर भी हम लोग कर सकते थे ना, प्लस वन माइनस टू कर सकते तो ऊपर में भी। अच्छा जब कर दिए तो कर दिए, कोई बात नहीं, आप लोग जब बनाने लगोगे फिर से दोबारा तो यहाँ पर माइनस टू कर देना है ना, प्लस वन माइनस टू कर देना तो भी इजीली बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा इससे फायदा देखो क्या आ रहा है हमारा, तो this implies I equal to दो हिस्सा बांट रहे हैं, एक हिस्सा तो x का पावर सिक्स है और प्लस वन है, और यहाँ भी एक्स स्क्वायर प्लस वन है और minus one by x square plus one और minus one by x square plus one है। एक्चुअली एक स्टेप ज़्यादा कर दिया हम, ये नहीं करना था अपने को, लेकिन जब कर दिए तो कोई बात नहीं है, अब इसी पर हम सब बना लेंगे। तो I equal to क्या आ रहा है, बट तुम लोग वहाँ पर प्लस वन माइनस टू कर लेना तो ये ये वाला स्टेप इतना बड़ा नहीं आएगा। तो यहाँ से क्या आ रहा है, एक्स स्क्वायर का होल क्यूब लिख रहे हैं और प्लस वन का होल क्यूब लिख रहे हैं और नीचे कर रहे हैं एक्स स्क्वायर प्लस वन और माइनस यहाँ क्या आ जाएगा two by x square plus one और ये पूरा का पूरा डी एक्स है। समझ में आया बात ना। अच्छा ये वाला स्टेप इतना दूर पर आया, अगर हम लोग यहाँ कर लेते हैं ना, यहाँ पर अगर हम लोग माइनस, यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, इसको एक स्टेप डालते हैं और क्या करते हैं प्लस वन माइनस टू, तो प्लस वन वाला हिस्सा इधर आ जाता और माइनस टू वाला हिस्सा इधर आ जाता, तो जल्दी हो जाता। बट हम लोगों ने किया तो कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे भी बना लो। तो I equal to क्या आ रहा है, देखो यहाँ पर a cube plus b cube है, तो याद है a cube plus b cube, a cube plus b cube का फॉर्मूला होता है a plus b into into a square minus a b plus b square, ये होता है फॉर्मूला। तो यहाँ भी वही फॉर्मूला लगाते हैं, a plus b, a plus b कहने का मतलब a square plus one into a square मतलब एक्स स्क्वायर का स्क्वायर, ठीक है, minus a b x square into one plus b square one का स्क्वायर, और नीचे क्या है तुम्हारा एक्स स्क्वायर प्लस वन है, और यहाँ क्या है minus two by x square plus one है, और ये पूरा का पूरा क्या है हमारा डी एक्स है। तो अब थोड़ा देखो ध्यान से क्या हो रहा है तुम्हारे पास, आ, ये वाला चीज जो है हमारा ये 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 एक्स स्क्वायर प्लस वन यहाँ से और एक्स स्क्वायर प्लस वन यहाँ से कैंसिल कर दे रहे हैं। तो देखो अब हमारे पास क्या बच रहा है, अब हमारे पास क्या बच रहा है, ध्यान दो, अब हमारे पास बच रहा है integration ऊपर में x का power four minus x square और प्लस वन, और इसका हम लोग क्या करते हैं dx कर लेते हैं और माइनस इसका टू बाहर निकाल के one by x square plus one d x कर लेते हैं, ठीक है। तो चलो अब आगे बढ़ते हैं इसको लेकर। तो क्या आ रहा है इक्वल टू हमारा, देखो तो x का power four d x minus x square d x plus d x minus two integration one by x square plus one लिखो या वन प्लस एक्स स्क्वायर लिखो, है ना, एक ही बात है, बट फील आ जाती है ना, one by one plus x square tan inverse x होता है, है ना, तो इसीलिए वो बोल दिए। तो I equal to क्या आ रहा है तुम्हारा, एक्स का पावर फोर को क्या बोलेंगे, एक्स का power five by five माइनस एक्स स्क्वायर का integration क्या होगा, एक्स का power three by three plus d x का एक्स आ गया, और माइनस टू, ये क्या है तुम्हारा टेन इनवर्स एक्स है, तो टेन इनवर्स एक्स और प्लस सी, और यही हमारा आंसर हो, होगा। आप लोग चेक कर लो एक बार आंसर। तो आंसर है हमारा x का power five by five minus x cube by three plus x minus two tan inverse x plus c, बिल्कुल सही हमारा आंसर है। तो आप लोग इसको अच्छे से नोट कर लो। और ठीक है, ये तो इस बार बनाया, अगले बार बनाने में क्या करना आप लोग, यहाँ पर बताया ना, यहाँ पर प्लस प्लस वन माइनस टू कर लेना आप लोग, यहाँ पर प्लस वन और माइनस टू कर लेना, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, integration करना है, I equal to ले लेते हैं, किसको integration करना है, x का power four by one plus x square और डी एक्स का, इसका integration करना है अपने को, ठीक है। अच्छा नीचे वन प्लस एक्स का स्क्वायर दिख रहा है ना, तो हम लोग देखो इसको ना थोड़ा ऐसे लिख लेते हैं, थोड़ा देखो ध्यान से, वन प्लस एक्स को एक्स का पावर फोर, वन प्लस एक्स का पावर फोर और माइनस वन कर लेते हैं, और by one plus x square कर लेते हैं, और ये पूरा का पूरा डी एक्स है। तो चलो इसको दो हिस्सों में लेके, दो हिस्सों में लेकर चलते हैं इसको। तो देखो क्या आ रहा है हमारा, i equal to one plus x का power four by one plus x square minus one by one plus x square, और ये क्या है तुम्हारा डी एक्स है, ये क्या हमारा डी एक्स है, ठीक है। अच्छा यहाँ से क्या समझ में आया हमको, देखो ध्यान से कि ऐसा नहीं करते हैं, इसको थोड़ा सा एक स्टेप पीछे चलते हैं, इसको एक स्टेप पीछे लेते हैं और यहाँ पर लगा देते हैं इसको हम लोग। तो i equal to क्या कर रहे हैं, इस वन के नीचे ले लेते हैं वन प्लस एक्स स्क्वायर और प्लस यहाँ क्या है तुम्हारा x का पावर फोर और minus one by one plus x square ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हमारा जल्दी आसानी से बन जाएगा। तो देखो क्या हो रहा है हमारा यहाँ पर, ध्यान से देखो, ध्यान से। तो क्या आ रहा है हमारा i equal to, ये integration पहला पार्ट तो one by one plus x square ले लेते हैं डी एक्स, और पता है ये क्या हो जाता है टेन इनवर्स एक्स हो जाता है, तो इसके लिए सोचने की जरूरत है ही नहीं। अब अगला देखो क्या है हमारा बेटा, ध्यान से इसको लिखते हैं x का पावर टू का स्क्वायर और माइनस वन का स्क्वायर और नीचे है तुम्हारा वन प्लस एक्स स्क्वायर और ये है हमारा डी एक्स। तो चलो ऊपर चलते हैं थोड़ा सा इसको लेके और, तो देखो क्या हो रहा है हमारा i equal to one by one plus x square d x और प्लस ये क्या है तुम्हारा a square minus b square, तो x square plus one into x square minus one हो जाएगा, a square minus b square का फॉर्मूला पर लगा, और ये क्या है तुम्हारा one plus x square d x, ठीक है। तो यहाँ से चलो देखो हम लोग इसका क्या करते हैं, कैंसिल कर देते हैं। देखो ये कट रहा है ना ये दोनों, तो इसको इसको हम लोग कैंसिल कर देते हैं। तो अब देखो हमारे पास क्या बचा हुआ है, हमारे पास बचा हुआ है i equal to one by one plus x square d x और प्लस देखो क्या बचा हुआ है integration x square minus one और डी एक्स।
ठीक है, तो अब थोड़ा सा यहाँ पर हम लोग जल्दी जल्दी करने के लिए सीखते हैं। अब बहुत देर तक अलग अलग किए, अब छोटा सा है तो एक ही साथ करते हैं हम लोग। तो यहाँ से देखो I equal to क्या आ रहा है, ये वाली चीज़ तो क्या हो गई one by one plus x square d x, integration one by one plus x square d x क्या आ गया, टेन इनवर्स एक्स हो गया हमारा। चलो बात ठीक है, प्लस इसको अलग अलग नहीं कर रहे हैं बेटा, अभी तक तो अलग अलग कर लेते थे, अभी से हम ना डायरेक्ट करना स्टार्ट करते हैं। तो एक्स स्क्वायर का integration क्या होगा, एक्स क्यूब बाय थ्री, और माइनस वन का integration क्या होगा, एक्स, और क्या हो जाएगा प्लस सी। तो यही हमारा आंसर है, आप लोग इसको चेक कर लो। तो हमारा आंसर क्या है, माइनस, अच्छा अच्छा हमारा आंसर है x cube by three minus x plus tan inverse x plus three. ठीक है, क्या है यहाँ पर ना कि थोड़ा सा वो अरेंज आगे पीछे कर दिया है, तो हम लोग ऐसे भी लिखेंगे सही है, और अगर आपको एकदम आंसर मिलाना ही है तो आप ऐसे लिख दो, I equal to सबसे पहले एक्स क्यूब बाय थ्री लिख लेते हैं, और उसके बाद फिर माइनस एक्स लिख लेते हैं, फिर क्या करते हैं टेन इनवर्स एक्स लिख लेते हैं और प्लस सी लिख लेते हैं। हो गया ना। तो इस तरह <laughs> ये आंसर पुराना हो गया, लेकिन हमारा ऊपर ही सही है, कोई दिक्कत नहीं है, ऊपर में ही वहीं पर आप छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो बुक में आंसर ऐसे लिखा हुआ था तो हम लोग ऐसा हम ऐसे लिख दिए, तो समझ में आ गया। ठीक है, तो इसको नोट करो और चलो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो देखो ये है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, और देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, और बड़ा ही आसान लग रहा है। क्या है हमारा integration, ध्यान दो, integration क्या है हमारा x square by one plus x square, और ये क्या है हमारा डी एक्स है। तो देखो इसमें क्या करते हैं बेटा हम लोग, यहाँ वन प्लस एक्स स्क्वायर देखने के साथ ही ना मेरे दिमाग में तुरंत आता है, क्या आता है कि यहाँ लिखते हैं वन प्लस एक्स स्क्वायर और माइनस वन कर देते हैं, और यहाँ करते हैं वन प्लस एक्स स्क्वायर और इस पूरे का क्या करते हैं डी एक्स करते हैं। समझ में आ गया ना, प्लस वन माइनस वन कट के तो खत कुछ नहीं बचेगा, बट ये प्लस वन माइनस वन करने से अपने को फायदा बहुत हो जाता है। देखो क्या फायदा हो जाता है अपने को, थोड़ा ध्यान दो। तो I equal to हो गया हमारा integration one plus x square by one plus x square और minus one by one plus x square, और ये पूरा का पूरा क्या हो गया हमारा डी एक्स हो गया। तो यहाँ देखो क्या आ रहा है हमारा, ये वन प्लस एक्स स्क्वायर नीचे और वन प्लस एक्स स्क्वायर यहाँ पे कट गया, ये बचा वन, है ना। तो अब हम नेक्स्ट लाइन में क्या लिखेंगे, तो हम लोग नेक्स्ट लाइन में लिखेंगे वन बाई वन है और minus one by one plus x square, और ये पूरा डी एक्स है। अब हम अलग नहीं कर रहे हैं, अब हम लोग जल्दी जल्दी एक साथ ही कर रहे हैं, एक स्टेप बचाएंगे हम लोग अब। तो इस वन का integration क्या होगा, एक्स होगा, और minus one by one plus x square का integration क्या होगा, जल्दी से बताओ। बहुत अभी हम लोग किए हैं कि one by one plus x square का integration क्या होगा, टेन इनवर्स एक्स, याद आया ना, और प्लस सी। तो ये हमारा आंसर है, ठीक है, यही हमारा आंसर है। तो एक बार अपने बुक से चेक कर लो answer, x minus tan inverse x plus c, बिल्कुल सही हमारा आंसर है। तो बच्चों आज हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर सिक्स तक किया, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स तक किया हम लोग हम लोग हम लोगों ने आज। नेक्स्ट क्लास में हम लोग जो है, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ना इसके आगे सॉल्व करेंगे। उम्मीद करते हैं आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, और अगर आप लोगों को समझ में नहीं आया है तो एक बार आप फिर से क्या करें, रिवाइंड करें, फिर से देखें। जरूरी नहीं है कि एक बार में समझ में आ जाए, कभी कभी होता क्या कि एक बार में समझ में नहीं आता है तो आपको छोड़ना नहीं है, एक बार में समझ में नहीं आया छोड़ देते हैं, उसको आप जो है ना फिर से देखो, और आ, मेरा विश्वास है एकदम कि फिर से देखोगे तो तुमको समझ में आएगी ही आएगी। कुछ ऐसी चीज़ ही नहीं है इसमें कि जो कि ना समझ में आए। बहुत सिंपल सिंपल सब आ, क्या कहते हैं इसमें फॉर्मूला लगा है, सिंपल सिंपल स्टेप है, ठीक है। और मेरे साथ बनाते चलो, तुम लोगों से वादा करता हूं कि मेरे साथ बनाते चलो, तुम लोगों का जो है ना ये एल्जेब्रिक सेक्शन जो है ना, एल्जेब्रिक सेक्शन प्लस माइनस ये सब जो है, ये सब बहुत अच्छा हो जाएगा। इसका बहुत अच्छा अच्छा टेक्निक तुमको सीखने के लिए मिलेगा कि कैसे हम सम सॉल्व करते हैं। और जब सम अच्छे से सॉल्व करने लगोगे उसके बाद तो फिर मैथ्स तो कुछ है ही नहीं, दुनिया की सबसे आसान सब्जेक्ट है मैथ्स, ठीक है। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, बाय।